चानल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबायो विडियों की लीटिस्ट अपडेट के लिए बेल आइकॉन को दबाय धन्यवाद हेलो फ्रेंड स्वागत आप सभी का हमारे चैनल क्रुकेश चेड़ी में इस वीडियो के माझें से दोस्ते आपकर आपके अंपर इंदियान आरमी टेक्निकल के लिए मैτεमेटिक का क्फेशन पर कराओंगा दोस्तो जो दोस्तो बेहेंत मैथों जूझन हमने आपकर गतवर्शन के लिए हैं तो आप इन question को धियान पूर के आपर देखेंगे दोस्तो और इन question का लुट्फ उठाएंगे देखें दोस्तो पहला question आपके आपके क्या है एक त्रिकोड के दो कोड 30 डिग्री और 105 डिग्री है तो तीसरा कोड क्या होगा दोस्तो आपके त्रिकोड का मतलब आपको पतावना चाहिए हमारा एक त्रिवोज है अब देखें त्रिवोज के दोस्तो आपको दो कोड़े दिये हैं तो आपको तीसरा कोड निकालने में कोई कठिना ही नहीं होती है क्योंकि आपका एक थ्योरम का आप इस्तिमाल करते हैं दोस्तों वो थ्योरम आपके होती है कि हमारे तीनों कोड़ों का जो योग होता है दोस्तों कितना होता है 180 होता है तो ये थ्योरम आप याल रखेंगे तो दोस्त आपका यहां पर देखें, दो कोड़ें यहां पर यह हैं, 30 degree और यहां पर 105 degree तो दोस्ते इन दोनों को आपने add किया प्लस आपका यहां पर एक कोड निकालना है तो आप easily निकाल लेंगे दोस्तो कोड C जो आपका होगा दोस्तो वो आपका 180 मैनस इन दोने को आपने एड़ किया तो कितना है आपका 135 तो दोस्ते आपका यह आपर आ गया 45 45 डिग्री आपका दूस्ते आप निकल किया आ गया तो आपका option नमर यहापर बी वाला सही हो जाएगा तो जब भी आपको ग्यात पूर निकालना हो तो आप यही थिवर्म का इस्तिम बीच में लिखा रहता है तो आप 45 करेंगे गुणा करतेंगे साथ बट्री नौ करतेंगे देखें आपका यहापर इसली निकल किया आ गया पांच गुणा साथ यह दोस्ता आपका अपर गुणा करने पर कितना आएगा साथ बंचे 35 निकल किया गया option नमर आपका बी वाला सही हो गया अब देखें दोस्तों हम अगले question को देखते हैं यहापर अब दोस्तों दीके अगला question आपका यहापर क्या है यदि 0.4z minus 3 equal to minus 7 upon 5 हो तो दोस्तों आपको बताना है 1.5z plus 9 क्या होगा देखें दोस्तों यह निकालने से पहले पर आपको क्या निकालना पड़ेग 0.4z minus 3 equal to आपको दिया है 7 minus 7 upon 5 दोस्तों दीखें आप यहापर minus 3 को इधर डाल देंगी तो आपको मिलेगा दोस्तों 0.4z equal to minus 7 upon 5 plus 3 आगया और दोस्तों आपको इधर जो भिनना आपकी है solve कर दीजी दोस्तों आपका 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 आगया minus 7 plus 15 upon 5 और दोस्तों यहापर गया उपर आपने solve किया तो 8 upon 5 अब दोस्तों दीखें आपको निकालना क्या है Z निकालना है तो आप यहापर Z निकाल लिए तो Z बराबर आपका आपका जागा दोस्तों 8 upon 0.4 नीचे चला जागा दोस्तों और 5 आपका और नीचे है 5 तो एक गुणा हो जाएंगी तो दोस Z का मान आपका 4 आ गया अब आपको निकालना यह था तो आप निकालीजी 1.5 इंटू Z की जिगप आप यहापर 4 रग दीजी प्लस 9 तो यह दोस्तों आपका देखिए आपर 1.5 का जवाब 4 से गुणा करेंगे दोस्तों आपका यहापर क्या मिलेगा यहापर आपका 6 देखते हैं अगला कुशन आपका है दोस्तों 4.21 का आंशिक मान क्या होगा दोस्तों दीखिए आंशिक मान का मतलब होता है आपको भेंदे के फॉर्म में लिखना पड़ता दोस्तों आपको यह दी है दोस्तों आपको एक फ्रेक्शनल फॉर्म लिखना इसका 4.21 आपने आपर दोस्तों को हटा दिया बटे इनकी जिगह पर दोस्तों आपने आपर नीची जीरो बना दिये जिसने भी अंकर पर लगाओगा उतने आप जीरो बना दिये तो यही आपका यहापर आंशिक मान होगा तो option number आपका B वाला दोस्तों सही हो जागा अब दिखेंगे हम अगले question को देखते हैं दोस्तों अब दोस्तों दिखेंगे अगला question आपका आपर क्या है कारी और समय वाला है बहुत मैत्म question है यदि 8 आदमी किसी काम को 20 दिन में पूरा कर सकते हैं तो उसी कारी को 10 आदमी के 3 दिन में पूरा कर सकेंगे दोस्तों दिखेंगे इसके लिए हमेशा आपको एक फोरला याद रखना है m1 d1 equal to m2 d2 दोस्ते हम कई बार पढ़ भी चुके हैं तो ये ट्रिक आपको हमेशा आद रखने हैं दोस्तों m1 मतलब पहली मरत बार लोगों की संख्या दोस्तों यहाँ पर व्यक्तियूं की संख्या 8 जाए की गुणा d1 मतलब पहली बार में 20 बराबर m2 बराबर दूसरी बार में 20 आदमी दोस्तों यहाँ पर 10 होगे 10 into d2 आपको निकालना है अब दोस्तों आपका आपकर d2 बराबर क्या आगया d2 बराबर आपका 8 गुणा 20 बट्टे 10 और यह दोस्तों आपका आपकर कितना आ गया 16 निकल के आ गया तो दोस्तों आपका 16 निकल के आ गया बी वाला दोस्तों सही हो जाएगा अब दोस्तों देखते हैं एक वर्ग की परीदी दोस्तों एक हजार है तो इसकी एक भुजा क्या होगी दोस्तों दिखें वर्ग की पहले पर आपको परीदी पता होनी चाहिए दोस्तों यदि एक भुजा ए है तो चारों भुजाओं का य अधात एक हजार बट्टे चार तो दोस्तों यह आपका यहाँ पर 250 यह आपकर निकल किया जाएगा आपका सी वाला सही हो जाएगा अब दोस्तों देखें हम अगला कुशन आपकर देखते हैं अंतियों कुशन इस वीडियो का दोस्तों 0.0036 का वर्गमूल क्या होगा दोस्त आपका यहाँ पर 36 है तो दोस्तो जल्ट का वर्गमूल पता होगा 6 होता है अब बात आते हैं यहाँ पर दोस्तों पर हम दस्तनाव को लगाएं क्योंकि आपका Six तो हर एक में दिया है तो इसके लिए आप क्या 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 देखेंगे कौन से इस्थान पर आपका दस्नाव ह तो यह आपका यह बनके आ गया जिरूक्ष प्वाइंट 0 6 । तो दोस्तो आपका पर option number B वाला सही हो जाया था है तो दोस्तो यह आपने आपर question । मैथमेटिक के बैहने मैय मैं when पोछे सब्सक्राइब के ब लिऑ हों कि दोस्तों है अब दोस्तों मिलते हैं आपको नए क्वेशन को लिखर के अगले वीडियो में ओके थैंक